नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Hemant Soren रहेंगे कि जाएंगे झामुमो, अब आरटीआई से मांगी जानकारी। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren की विधानसभा से सदस्यता को लेकर चुनाव आयोग द्वारा भेजे गए पत्र के संबंध में जानकारी लेने के लिए सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने सूचना के अधिकार आरटीआई कानून को हथियार बनाया है। झामुमो महासचिव विनोद पांडे ने इसके तहत शनिवार राजभवन के जन सूचना पदाधिकारी के समक्ष आवेदन दिया है। आवेदन में मांग की गई है कि मुख्यमंत्री Hemant Soren के संबंध में चुनाव आयोग द्वारा भेजे गए पत्र के संबंध में जानकारी मुहैया कराए। आवेदन के साथ उन्होंने दस रुपये का पोस्टल ऑर्डर जमा करते हुए लिखा है कि वे दस्तावेज की फोटोकॉपी की लागत राशि भी जमा करने को तैयार हैं। राजभवन के जन सूचना पदाधिकारी को सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत दिए गए आवेदन में जिक्र है कि चुनाव आयोग द्वारा मुख्यमंत्री Hemant Soren से जुड़े जनप्रतिनिधित्व अधिनियम के मामले में राज्यपाल को पत्र भेजा गया है, इसके बारे में जानकारी उपलब्ध कराया जाए। भारत दक्षिण अफ्रीका मैच को लेकर 9 अक्टूबर को Ranchi में निषेधाज्ञा लागू। भारत दक्षिण अफ्रीका वनडे मैच का आयोजन 9 अक्टूबर रविवार को Ranchi के जेएससीए क्रिकेट स्टेडियम में किया गया है। Ranchi के सदर अनुमंडल दंडाधिकारी दीपक दुबे ने महात्मा गांधी मार्ग में अल्बर्ट एक्का चौक से सुजाता चौक होते हुए राजेंद्र चौक तक तथा इन मार्ग की दोनों ओर 200 मीटर की दूरी तक धारा 144 लागू की है। यह निषेधाज्ञा 9 अक्टूबर की सुबह छः बजे से 10 अक्टूबर की सुबह छः बजे तक प्रभावी रहेगी। बता दें 9 अक्टूबर को Ranchi के जेएससीए में अंतर्राष्ट्रीय एक दिवसीय क्रिकेट मैच होना है। इसके साथ ही ईद को लेकर भी दोनों आयोजन में काफ़ी भीड़ होने की संभावना को देखते हुए यातायात व्यवस्था, विधि व्यवस्था तथा सुरक्षा व्यवस्था के दृष्टिकोण व सतर्कता को लेकर निषेधाज्ञा लागू की गई है। Jharkhand के शिक्षक चार मांगों को लेकर करेंगे जोरदार आंदोलन। Jharkhand के प्रारंभिक स्कूलों में कार्यरत शिक्षक अपनी चार मांगों को लेकर आंदोलन करेंगे। रविवार को अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ की राज्य कार्यकारिणी की Ranchi में होने वाली बैठक में इसकी घोषणा की जाएगी। इनकी मांगों में शिक्षकों के लिए एमएसीपी लागू करना, छठे वेतनमान की विसंगतियों को दूर करना, अंतर जिला स्थानांतरण को सरल और सुलभ बनाना तथा शिक्षकों को अत्यधिक लिपिकीय और गैर शैक्षणिक कार्यों से मुक्त करना है। इससे पहले संघ के आह्वान पर प्रदेश के प्राथमिक व मध्य विद्यालयों के शिक्षकों ने शनिवार को चार सूत्री मांगों को लेकर राज्य के सभी जिलों में उपायुक्तों के माध्यम से मुख्यमंत्री को मांग पत्र प्रेषित किया है। बता दें, शिक्षकों ने जिला समाहरणालय में मांग पत्र उपायुक्त को सौंपे। संघ के प्रदेश अध्यक्ष ब्रिजेंद्र चौबे तथा महासचिव राममूर्ति ठाकुर ने बताया है कि शिक्षकों को एमएसीपी के लाभ से अब तक वंचित रखा गया है।
Jharkhand में 17 प्रतिशत तक महंगी होगी बिजली, जेबीवीएनएल ने की तैयारी। Jharkhand में बिजली महंगी हो सकती है। हालांकि राज्य विद्युत नियामक आयोग ने बिजली की दर में बढ़ोतरी संबंधी बिजली वितरण निगम के प्रस्ताव पर स्पष्टीकरण मांगा है। आयोग को सौंपी गई रिपोर्ट में बिजली वितरण निगम की वार्षिक रिपोर्ट में कुल पैंसठ सौ करोड़ रुपए का नुकसान दिखाया गया। इसकी वजह पिछले दो वित्तीय वर्ष में दर में बढ़ोतरी नहीं होने को बताया गया। अब Jharkhand बिजली वितरण निगम ने चालू वित्तीय वर्ष में विद्युत नियामक आयोग द्वारा बिजली टैरिफ पर निर्णय नहीं लेने के कारण कुल 1800 करोड़ रुपए का नुकसान दिखाया। कुल मिलाकर बिजली वितरण निगम ने वित्तीय वर्ष 2022-23 में 9000 करोड़ का खर्च दिखाया गया है। नियामक आयोग की जांच में इस पर सवाल उठाते हुए स्पष्टीकरण मांगा गया है। निगम इस पर अद्यतन रिपोर्ट पेश करेगा। बता दें, बिजली वितरण निगम के ताज़ा प्रस्ताव के मुताबिक बिजली की वर्तमान दर में 16 से 17 प्रतिशत तक की बढ़ाने की मांग की गई है। पुलिस की मौजूदगी में dumka की युवती का हुआ अंतिम संस्कार। पेट्रोल छिड़क कर युवती को जलाकर मार डाले जाने की घटना को लेकर लोगों में आक्रोश है। शनिवार के सुबह जैसे ही युवती मारुति कुमारी का शव Ranchi से dumka के जरमुंडी स्थित भालकी गांव पहुंचा, लोगों का गुस्सा फूट पड़ा। इसके बाद ग्रामीणों ने शव को बीच सड़क पर रखकर dumka भागलपुर मार्ग जाम कर दिया। बाद में शव को युवती के पैतृक गांव जामा प्रखंड के भैरवपुर गांव ले जाया गया, जहां पुलिस की मौजूदगी में भैरवपुर जोरिया के निकट उनका अंतिम संस्कार किया गया। जेएसएससी ने ग्रुप सी पदों पर भर्ती के लिए मांगे आवेदन। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग के तहत राजेंद्र आयुर्विज्ञान संस्थान रिम्स Ranchi में तृतीय श्रेणी के पदों की रिक्तियों के विरुद्ध नियुक्ति के लिए भारत के नागरिकों से तृतीय श्रेणी के पदों पर नियुक्ति हेतु प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए हैं। आयोग की वेबसाइट J S S C dot N I C dot in पर आवेदन संबंधी विस्तृत विवरण देख सकते हैं। अभ्यर्थियों को सलाह है कि आवेदन करने से पूर्व आवेदन योग्यता, आयु सीमा व परीक्षा पैटर्न आदि की जानकारी के लिए पूरा भर्ती नोटिफिकेशन जरूर देख ले। Jharkhand के लिए नितिन गडकरी का ऐलान, पलामू में एनएच उनचालीस बनेगा फोर लेन। Jharkhand के लिए केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने बड़ा ऐलान किया है। इसके तहत पलामू जिला के भोगू गांव से सांखा गढ़वा रोड को फोर लेन बनाया जाएगा। बता दें, भोगू गांव से सांखा तक की कुल दूरी करीब उनचास किलोमीटर है। नितिन गडकरी ने कहा है कि इसके लिए सरकार तेरह सौ नब्बे पॉइंट सात सात करोड़ रुपए खर्च करेगी। सरकार ने इस योजना के प्रस्ताव को स्वीकृति दे दी है। इस राष्ट्रीय राजमार्ग के चौड़ीकरण के बाद सांखा, सुपवा, पड़वा, मेदिनीनगर, चियाकी, हिरसा, पोलपोल और भोगू में सड़क फोर लेन हो जाएंगी। इससे इन इलाकों के दोनों ओर बसे गांवों के लोगों को काफ़ी फायदा होगा।
बाबूलाल मरांडी ने राज्यपाल से सीएम को बर्खास्त करने की मांग की। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री और भारतीय जनता पार्टी बीजेपी के नेता बाबूलाल मरांडी ने प्रदेश के मुखिया Hemant Soren को भ्रष्टाचार का पोषक बताया है। उन्होंने राज्यपाल से मांग की है कि वे भ्रष्टाचार में लिप्त मुख्यमंत्री Hemant Soren को बर्खास्त करें। Jharkhand विधानसभा में भाजपा के नेता बाबूलाल मरांडी ने शनिवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मुख्यमंत्री Hemant Soren को कटघरे में खड़ा किया है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand मुक्ति मोर्चा की अगुवाई में चल रही यह सरकार भ्रष्टाचार में आकंठ डूबी है। उन्होंने कहा कि यह सरकार जितने दिन रहेगी, Jharkhand राज्य का उतना ही ज़्यादा नुकसान होगा। उन्होंने कहा कि राज्य को सरकार नहीं, बिचौलिया चला रहे हैं। मुख्यमंत्री आवास बिचौलियों का आवास बन गया है। पदाधिकारियों से बिचौलिए ही बात करते हैं। ट्रांसफ़र पोस्टिंग टेंडर का मोल भाव भी वही करते हैं। Jharkhand में उत्पाद विभाग की बड़ी कार्रवाई, एक लाख तीस हजार की बियर जब्त। उत्पाद विभाग की टीम ने जामताड़ा जिले के करमाटांड़ थाना क्षेत्र के कालाझरिया गांव में शनिवार को पंचम मंडल के होटल व सत्यनारायण मंडल के गोदाम में छापेमारी करते हुए पश्चिम बंगाल टैग लगी 45 पेटी बियर व सात पेटी विदेशी शराब जब्त की। छापेमारी के दौरान होटल संचालक पंचम मंडल उर्फ प्रताप मंडल व सत्यनारायण मंडल उर्फ सातो मंडल फरार हो गया। बरामद बियर की कीमत करीब एक लाख तीस हजार रुपये बताई जा रही है। Jharkhand में प्रयाग संगीत समिति प्राचीन कला केंद्र को मान्यता। Jharkhand के हाई स्कूलों में नियुक्ति के बाद हटाए गए संगीत शिक्षक बहाल रहेंगे। राज्य सरकार ने इनकी संगीत की उपाधि को मान्यता देते हुए इन नव नियुक्त शिक्षकों को बहाल रखने का निर्णय लिया है। इन्हें पूरी अवधि का वेतन भी मिलेगा। सरकार ने पूर्व में इन शिक्षकों की उपाधि को मान्यता नहीं होने के आधार पर सेवामुक्त करते हुए वेतन भुगतान पर रोक लगा दी थी। इसके विरोध में प्रभावित शिक्षक कोर्ट चले गए थे। अब राज्य सरकार ने कोर्ट के निर्णय तथा मामले की समीक्षा के बाद उनकी सेवा बरकरार रखने का निर्णय लिया है। Jharkhand के कुछ आईएएस आईपीएस अफसरों की सांसें अटकी, ईडी करेगी पूछताछ। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren के खिलाफ केस लड़ रहे Jharkhand हाईकोर्ट के अधिवक्ता राजीव कुमार की कोलकाता में 50 लाख रुपए के साथ गिरफ्तारी के मामले में नया मोड़ आ गया है। मनी लॉन्ड्रिंग के तहत अनुसंधान के दौरान ईडी ने शिकायतकर्ता अमित अग्रवाल के चार मोबाइल नंबरों का कॉल डिटेल्स भी खंगाला। पिछले एक साल के सीडीआर से ईडी को यह जानकारी मिली है कि अमित अग्रवाल के संपर्क में राज्य के दर्जन भर आईएएस आईपीएस अधिकारी थे, जिन्हें अक्सर बात होती रहती थी। अनुबंध पर नौकरी करने वालों को सातवें वेतनमान के बराबर महंगाई भत्ता। Jharkhand में संविदा कर्मियों के लिए एक अच्छी खबर है, उन्हें भी सातवें वेतनमान के हिसाब से महंगाई भत्ता और अन्य देनदारियों का लाभ मिलेगा। इससे उनका औसतन 30 से 50 प्रतिशत तक वेतन बढ़ने की उम्मीद की जा रही है। ज्ञात हो कि राज्य में लगभग दो लाख संविदा कर्मियों के मूल वेतन और महंगाई भत्ते में छः से अधिक वर्षों से बढ़ोतरी नहीं की जा रही है।
जबकि सरकार ने संविदा कर्मियों के महंगाई भत्ते व छठे वेतन आयोग के निर्देश के अनुसार 113 प्रतिशत की बढ़ोतरी करने का संकल्प जारी किया था। लड़कियों की कम उम्र में शादी के मामले में Jharkhand देश भर में अव्वल। Jharkhand की बेटियों के लिए चिंताजनक आंकड़े सामने आए हैं। रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया द्वारा जारी डेमोग्राफिक सैंपल सर्वे की रिपोर्ट के अनुसार Jharkhand में सबसे अधिक बालिकाओं की शादी कम उम्र में होती है। यहाँ अभी भी 5.8 प्रतिशत बालिकाओं की शादी 18 से कम आयु में हो जाती है। बता दें, पूरे देश में ऐसी बालिकाओं का प्रतिशत 1.9 है। इनकी शादी वयस्क होने से पूर्व हो जाती है। दूसरी तरफ केरल जैसा राज्य भी है जहां एक भी बालिका की शादी 18 वर्ष से पहले नहीं होती। बता दें, वर्ष 2020 में हुए सैंपल सर्वे की रिपोर्ट के अनुसार Jharkhand के ग्रामीण क्षेत्रों में 7.3 प्रतिशत तथा शहरी क्षेत्रों में भी तीन प्रतिशत बालिकाओं की शादी 18 वर्ष से कम उम्र में हो जाती है। पूर्वी सिंहभूम जिला में आंख निकालने की घटना से हड़कंप। पूर्वी सिंहभूम जिला के घाटशिला में एक बुजुर्ग के आंख निकालने की घटना से हड़कंप मचा हुआ है। शनिवार को यह घटना आग की तरह फैल गई और दूर दराज से लोग मरीज को देखने पहुंचे। वहीं इस मामले को ग्रामीणों ने गंभीरता से लिया है। रविवार को गांव वालों ने एक बैठक बुलाई है, जिसमें आगे की रणनीति तैयार की जाएगी। बता दें, घाटशिला के कीताडीह निवासी बुजुर्ग गंगाधर सिंह के परिजनों ने शनिवार को घाटशिला के अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी कुलदीप टोपनो से भी मिले। उन्होंने इस मामले को गंभीरता से लेते हुए इसकी जानकारी तत्काल वरीय पुलिस अधीक्षक को दी है। कुर्मी को एसटी में शामिल करने की मांग का विरोध। राष्ट्रीय आदिवासी छात्र संघ की स्थापना शनिवार को प्रेस क्लब Ranchi में हुई। इस मौके पर संगठन ने राज्य में कुर्मी समाज के अनुसूचित जनजाति में शामिल करने की मांग का विरोध किया। इस मौके पर संगठन ने कुर्मी समाज से झारखंडी एकता को बचाने की अपील की। संगठन ने आशंका जताई है कि ऐसे मांगों से ओबीसी आरक्षण और उन्नीस सौ बत्तीस खतियान का लाभ प्रभावित होगा। संगठन ने हर हाल में सरना कोड की भी मांग को दोहराया। मौके पर डॉक्टर कर्मा उरांव ने कहा है कि राष्ट्रीय आदिवासी छात्र संघ का उद्देश्य समाज को उनका हक दिलाना है। आंदोलन को लेकर Jharkhand के शिक्षक आज लेंगे फैसला। अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ के नेतृत्व में शिक्षक आंदोलन करेंगे। इस पर वे रविवार को फैसला लेंगे। इसको लेकर शिक्षकों ने सभी जिलों के उपायुक्तों को शनिवार को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन भी सौंपा है। संगठन ने आरोप लगाया है कि शिक्षकों के साथ सौतेले व्यवहार हो रहा है। संघ के प्रदेश अध्यक्ष बृजेंद्र चौबे और महासचिव राममूर्ति ठाकुर ने बताया कि शिक्षकों को सुनिश्चित वृत्ति उन्नयन योजना के लाभ से अब तक वंचित रखा गया, जबकि बिहार सरकार ने इसे अपने शिक्षकों के लिए लागू कर दिया है।
Jharkhand के 9 लाख किशोरियों को सरकार देगी चालीस हजार रुपये की सहायता राशि। आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम 12 अक्टूबर से शुरू होगा। इस दौरान सावित्री बाई फुले किशोरी समृद्धि योजना का अधिक लाभ देने पर विशेष जोर रहेगा। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने इस योजना के तहत 9 लाख किशोरियों को लाभान्वित करने का लक्ष्य दिया है। Jharkhand की बेटियों को इस योजना के तहत अच्छी शिक्षा के लिए कुल चालीस हजार रुपये की सहायता दी जाएगी। बता दें, योजना का लाभ सरकारी सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त और शिक्षा का अधिकार के अंतर्गत निजी स्कूलों में पढ़ने वाली सभी किशोरियों को मिलेगा। योजना का उद्देश्य बालिका शिक्षा पर जोर, बाल विवाह प्रथा का अंत, महिला सशक्तिकरण और किशोरियों को अपने जीवन में फैसले लेने का सक्षम बनाना है। बीएड प्रवेश परीक्षा 23 अक्टूबर को। 23 अक्टूबर को धनबाद में 23 परीक्षा केंद्रों में बीएड प्रवेश परीक्षा की तैयारी की जा रही है। प्रवेश परीक्षा का आयोजन साढ़े दस बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक निर्धारित है। बता दें, Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद के निर्देशानुसार परीक्षा की तैयारी में जिला प्रशासन व शिक्षा विभाग जुट गया है। धनबाद में लगभग 9000 परीक्षार्थियों का सेंटर बनाया जा सकता है। पलामू में एक लाख बाईस हजार से अधिक आय जाति आवासीय के मामले पेंडिंग। पलामू जिले के 20 अंचलों में आय जाति व आवासीय के एक लाख बाईस हजार चार सौ सैंतालीस मामले लंबित हैं। इसके कारण विद्यार्थियों का आय जाति व आवासीय प्रमाण पत्र नहीं बन पा रहा। Jharkhand सरकार द्वारा शिक्षकों की नियुक्ति के लिए विज्ञापन निकाला गया है। फॉर्म भरने के लिए आय जाति व आवासीय की आवश्यकता है। ऐसे में विद्यार्थी कार्यालयों का चक्कर लगाकर परेशान हैं, लेकिन कोई सुनने को तैयार नहीं। बता दें, राजस्व उप निरीक्षकों की हड़ताल के कारण यह स्थिति उत्पन्न हुई है। बालक हॉकी प्रतियोगिता रानी दुर्गावती क्लब को दो जीरो से हराया। सिमडेगा में रानी दुर्गावती जयंती पर रुघू डेरा ढोड़ीजोर रानी दुर्गावती क्लब के तत्वाधान में पिछले सात दिनों से चल रही बालक हॉकी प्रतियोगिता का शनिवार को समापन हो गया। बालक हॉकी प्रतियोगिता में गोंड समाज के विभिन्न क्षेत्रों से युवा खेल प्रेमियों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। इस मौके पर महारानी दुर्गावती की पूजा अर्चना की गई। आवाग की टीम ने रानी दुर्गावती क्लब रुघू डेरा को दो जीरो से हराकर खिताब पर कब्जा कर लिया है। विजेता व उप विजेता की टीम को पुरस्कृत किया गया। Jharkhand के छऊ नृत्य के कलाकार उज्जैन में 11 अक्टूबर को करेंगे प्रस्तुति। महाकाल की नगरी मध्य प्रदेश के उज्जैन में आयोजित होने वाले महाकाल लोक महोत्सव में Jharkhand की खरसावां शैली के छऊ नृत्य की प्रस्तुति होगी। भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय की ओर से 11 अक्टूबर से इस कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। इस कार्यक्रम में भाग लेने के लिए छऊ गुरु परमानंद नंदा के नेतृत्व में खरसावां के देहरी डीह के भवेश छऊ नृत्य कला केंद्र की पंद्रह सदस्यीय छऊ नृत्य टीम उज्जैन पहुँच गई है। बता दें, छऊ गुरु परमानंद नंदा ने बताया है कि महाकाल लोक महोत्सव का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान करेंगे।
लातेहार के विद्यालय आंगनवाड़ी को पीसीसी से जोड़ा जाएगा। उपायुक्त बालूमाथ प्रखंड अंचल कार्यालय परिसर में शनिवार को प्रखंड सह अंचल भ्रमण विकास मेला व जनता मिलन कार्यक्रम का आयोजन किया गया। बतौर मुख्य अतिथि लातेहार उपायुक्त भोर सिंह यादव ने उद्घाटन किया। उपायुक्त ने कहा है कि लातेहार जिला के सभी विद्यालय एवं आंगनवाड़ी केंद्रों को पीसीसी पद से जोड़ा जाएगा। जिस विद्यालय में कमरे की कमी हो वहां अतिरिक्त कमरा भी बनाया जाएगा। सरकार की कई सारी योजनाएं हैं जो गांव के अंतिम व्यक्ति तक नहीं पहुंचा पा रही। इस कार्यक्रम का उद्देश्य है कि हर लाभकारी योजना गांव के अंतिम व्यक्ति तक पहुंचे। Jharkhand में एक लाख का इनामी एनएसपीएम का मास्टरमाइंड उमेश गिरफ्तार। हत्या, फिरौती, लूटपाट, अपहरण एवं फायरिंग का दहशत फैलाने जैसे संगीन अपराधों को अंजाम देने वाले न्यू सशस्त्र पीपुल्स मोर्चा संगठन के मास्टरमाइंड उमेश गिरी उर्फ उमेश पांडे को आखिरकार गिरिडीह पुलिस ने बगोदर थाना इलाके से 20 माइल जंगल से गिरफ्तार कर लिया है। उमेश गिरी का आतंक न सिर्फ Jharkhand बल्कि बंगाल तक फैला हुआ है। यही कारण है कि उमेश गिरी पर हजारीबाग में एक लाख का इनाम भी घोषित किया गया था। सरकारी कर्मचारियों का बढ़ेगा चार प्रतिशत डीए। Jharkhand सरकार राज्य कर्मियों का डीए बढ़ाएगी। इससे राज्य के एक लाख तिरानवे हजार कर्मचारियों को फायदा होगा। अब इनका डीए चौंतीस से बढ़ाकर अड़तीस प्रतिशत हो जाएगा। इससे संबंधित प्रस्ताव पर मुख्यमंत्री Hemant Soren ने सहमति दे दी है। इसके बाद वित्त विभाग ने कैबिनेट की मंजूरी के लिए प्रस्ताव भेज दिया है। कैबिनेट की 10 अक्टूबर को होने वाली बैठक में यह प्रस्ताव रखा जाएगा। राज्य सरकार 1 जुलाई 2022 की तिथि से डीए बढ़ाएगी। डीए बढ़ने से सरकार पर 42 करोड़ रुपए का अतिरिक्त बोझ भी पड़ेगा। बताया गया है कि डीए बढ़ने पर कर्मियों के वेतन में 500 से लेकर पंचानवे सौ रुपये तक की बढ़ोतरी होगी। दीपक प्रकाश ने सीएम से ईडी द्वारा गिरफ्तार लोगों से अपने संबंध के बारे में पूछा। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने मुख्यमंत्री Hemant Soren से पूछा है, बताइए कि गिरफ्तार लोगों से आपका क्या संबंध है। दीपक प्रकाश ने ईडी द्वारा अमित अग्रवाल की गिरफ्तारी पर कहा है कि Jharkhand की जनता जानना चाहती है कि अमित अग्रवाल के साथ मुख्यमंत्री के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा, आईएएस पूजा सिंघल और प्रेम प्रकाश के क्या संबंध है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand में भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने में कई नेता एवं अधिकारियों की साठगांठ है जो उजागर हो रही है। भ्रष्टाचार के मुद्दे पर प्रदेश भाजपा ने लगातार संघर्ष जारी रखा है। सदन से सड़क तक हर मुद्दे को, चाहे वह खनिज की अवैध तस्करी हो, बालू घाटों की लूट हो, पत्थर की अवैध तस्करी हो, सभी को उजागर किया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.